अगर आप भी गर्दन, कोहनी और घुटने इनकी स्किन काली होने से परेशान है दोस्तों, कई बार क्या होता है कि इन पे मैल जमा हो जाता है, कई बार इनकी स्किन जो है इतनी काली हो जाती है कि देखने में ही बेहद गंदी दिखती है। तो इसको साफ करने का आपको बिल्कुल आसान सा उपाय बता रही हूँ। इसके लिए आपको बहुत सारा सामान लेने की ज़रूरत नहीं है और बहुत सारा इसके लिए आपको टाइम भी नहीं चाहिए। बिल्कुल कम टाइम में बनने वाला नुस्खा आपको बता रही हूँ दोस्तों, बेहद असरदार है। एक ही बार में चाहे कितनी ही काली स्किन हो, मैल जमा हो, पूरी गंदगी साफ हो जाएगी, एकदम चमचमाती स्किन जो है आपकी निकल आएगी अगर आपने इसको एक बार इस्तेमाल कर लिया। तो इस नुस्खे के लिए आपको सबसे पहले क्या लेना है, एलोवेरा जेल। चाहे आपके घर में इसका पौधा लगा हो ना, तो आप एक इसकी पत्ती तोड़कर उससे जेल निकालकर इस्तेमाल कर ले। आपको एक चम्मच के जितना एलोवेरा जेल चाहिए। अगर घर में नहीं लगा है तो आप बाजार से लाकर भी ये नुस्खा तैयार कर सकते हो। तो आपको जो है ना एलोवेरा जेल जो एक चम्मच मैं बता रही हूँ, अगर आपकी स्किन जैसे सिर्फ गर्दन पे लगाना है तो और कम ले लें आप, हाथों पे लगाना है तो भी कम ले लें, और आपको जैसे घुटने, गर्दन और हाथों पे सभी जगह पे लगाना है ना तो थोड़ा सा ज़्यादा ले लें आप। इस तरीके से आपको अपने हिसाब से जितना आपको लगाना है उस हिसाब से ये नुस्खा तैयार कर लें। तो मैं आपको इतना बता रही हूँ कि आप इसे सिर्फ घुटनों पे लगा सकें, इतना आपको बनाकर दिखा रही हूँ। अब इसी के साथ में हमें दूसरी चीज़ लेनी है दोस्तों, यहाँ पे पेस्ट। पेस्ट मैंने आपको दिखा दिया कौन सा लेना है। मैं यहाँ पे किसी भी ब्रांड का प्रमोशन नहीं कर रही हूँ, लेकिन ये पेस्ट आप लेंगे ना तो ये बहुत ही ज़्यादा असरदार है इस नुस्खे में दोस्तों। आपको यही पेस्ट ले लेना है। इसको लेने के बाद में और जो दोनों चीज़ें हमने इसमें ऐड की है ना, इनको अच्छे से मिलाना है। जब आप इसे मिलाएंगे ना तो ये पेस्ट और ये दोनों चीज़ें एकदम एक सार हो जाएंगी और ये जो पूरा मिश्रण तैयार होगा ना, ये एकदम ही फूला फूला फोम के जैसा मिश्रण तैयार हो जाएगा। जब तक आप इसे मिलाना, कम से कम यहाँ पे आपको एक मिनट का टाइम लग जाएगा। लगातार आप इसे मिक्स करेंगे तो इसको एकदम फोम के जैसा बनाने के लिए तो इस तरीके से लगातार आपको इसको मिक्स कर लेना है। जब ये इस तरह का दिखने लगेगा ना, मिक्स होने के बाद में एकदम फूला फूला और हल्का सा, बस ये समझिए कि आपका जो नुस्खा है वो बनकर तैयार हो गया है। इस नुस्खे की एक ख़ास बात ये है दोस्तों कि इससे आपको किसी भी तरह का साइड इफ़ेक्ट वगैरह होने का बिल्कुल भी डर नहीं है। अगर आपको भी लगता है आपकी गर्दन की स्किन काली है, कोहनियाँ काली हो चुकी हैं, घुटने काले हैं, तो आप इसे ट्राई कर सकते हो बिंदास, इससे कोई भी नुकसान किसी तरह का नहीं होता है। अब इसको लगाना किस तरीके से है और इसमें क्या प्रोसेस है वो भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं हमने बाउल में पानी लिया है। तो ये जो पानी लेना है ना आपको, इसमें आपको हल्के हल्के बबल्स दिखाई दे रहे होंगे, तो हल्का सा गुनगुना पानी लेना है आपको भी, ये ठंडे पानी का इस्तेमाल नहीं करना है, थोड़ा सा गर्म होना चाहिए पानी। उसके बाद में इसमें हमें डालना है यहाँ पे नमक दोस्तों, थोड़ा सा, जैसे ये छोटी चम्मच है तो मैं फुल भर के इसमें डाल लेती हूँ। अगर आपकी चम्मच बड़ी है तो आधा चम्मच नमक डाल लें और पानी बहुत ज़्यादा लेने की ज़रूरत नहीं है, एक गिलास के जितना आप गर्म पानी ले लें, गुनगुना सा पानी, बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं होना चाहिए। इसके बाद में अगली चीज़ इसमें हमें क्या डालनी है दोस्तों, इसमें डालेंगे हम एक चम्मच के जितना नींबू का रस। नींबू का रस इसमें ज़रूर डालना आप, नींबू का रस आपको पता ही है बहुत बढ़िया होता है, स्किन के लिए भी अच्छा होता है और जहाँ पे गंदगी साफ़ करनी हो ना तो उसके लिए भी ये बहुत अच्छा होता है। तो आप इसमें थोड़ा सा नींबू का रस डाल लें और इसको अच्छे से आपको मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद में और यहाँ पे आपको क्या करना है, ये जो पानी है ना इसको आप वैसे इस्तेमाल ना करें, नहीं तो ये जल्दी ख़राब हो जाएगा। तो आप कोई भी कॉटन का कपड़ा ले लें या फिर इस तरह का जो रुमाल वगैरह आता है ना छोटा, वो ले लें। अब इसको आप पानी में इस तरीके से भिगोएंगे। एक बात ध्यान रखना, पानी इतना ही गर्म होना चाहिए जितना आप सहन कर सके दोस्तों, बहुत ज़्यादा गर्म पानी लेने की ज़रूरत नहीं है। रुमाल को पानी के अंदर अच्छे से डीप करने के बाद में और आपको जैसे गर्दन साफ़ करनी है, गर्दन की जो आपकी स्किन है वो साफ़ करनी है, तो आप इसका पानी इस तरीके से निचोड़ दें। अब ये हल्का सा गरम गरम सा रुमाल है और इसमें हल्का सा पानी रहना चाहिए, बहुत ज़्यादा नहीं। और इस तरीके से आपको स्किन के ऊपर अच्छे से रब करना है। यहाँ पे आपको कम से कम टाइम लगाना है एक मिनट का। इसको अच्छे से साफ़ करें क्योंकि तुरंत आप हटा लेंगे तो गीला होके साफ़ होने में थोड़ा सा टाइम लगता है, इसलिए आप एक मिनट तक इसी तरीके से आप चाहें तो रुमाल को दो तीन बार पानी में भिगो सकते हो और अच्छे से स्किन को साफ़ करें। उसके बाद में साफ़ करने के बाद में और जो मिश्रण हमने तैयार किया है ना उसको आप इस तरीके से आप चाहे कोहनियों पे लगाएं चाहे घुटनों पे लगाएं, बस इस तरीके से आपको एक आध मिनट के लिए मसाज करते हुए इसको लगाना है। इस नुस्खे को आपको बहुत दिन तक अपनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, एक बार में ही आपकी स्किन साफ़ हो जाती है दोस्तों। फिर आपको ज़रूरत लगे तो आप एक दो बार और लगा लें एकदम चकचकाती स्किन निकालने के लिए, नहीं तो ऐसा नहीं है कि आप बहुत दिन तक इसे अप्लाई करेंगे तब साफ़ होगी, नहीं, एक से तीन बार में ये पूरा एकदम अच्छे से साफ़ कर देता है। इसलिए आप जब भी नुस्खा तैयार करें तो ये मिश्रण बनाएंगे ना, ये थोड़ा सा ज़्यादा बनाकर तैयार करें जिससे आप इसका लेप अच्छे से कर सके। इसको अच्छे से लेयर में लगाना है, ऐसा नहीं कि बिल्कुल आपको थोड़ा सा लिया और आपने लगा लिया और आप सोचेंगे स्किन साफ़ नहीं हो रही, तो इसलिए ये बात ध्यान रखना है, इसमें थोड़ा सा आपको ज़्यादा लगाना है।
जैसे मैंने आपको हाथ पे अप्लाई करके दिखाया है, घुटनों पे ये थोड़ी सी पतली लेयर लगी है तो आपको थोड़ी सी ज़्यादा लगानी है। मैंने हाथ और पैर दोनों पे लगाकर आपको दिखा दिया ना, इसलिए इसके लिए कम बचा है, लेकिन एकदम अच्छे से साफ़ कर देगा, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। एक बार कम रह जाए तो कोई बात नहीं है, आप दूसरी बार ज़्यादा लगा लें। और फिर आप इस लेयर को लगाकर कम से कम एक घंटे तक रहने दें। जब इसको लगे हुए एक घंटा हो जाएगा ना तो ये हल्का सा सूख जाता है। मैं तो यहाँ पे आपको पाँच सात मिनट में ही ये हटाकर दिखा रही हूँ दोस्तों। आप एक घंटे तक इसको लगाकर और फिर आपको हल्के से गुनगुने पानी से ही साफ़ कर लेना है। आप देखेंगे आपको तुरंत असर नज़र आएगा, स्किन जो है एकदम साफ सी हो जाएगी। तो आप बिल्कुल भी ये ना सोचिए, बेहद ही असरदार नुस्खा है। आप एक बार आजमा कर देखना, आपको पता लग जाएगा। जैसे ही आप स्किन को साफ कर लेंगे ना, उसके बाद में आपको क्या करना है, इसके ऊपर थोड़ा सा दो चार बूंद आप नारियल के तेल की ले सकते हो, या फिर आप जैसे मॉइस्चराइज़र वगैरह आते हैं वो ले सकते हो। तो वो लगाकर आपको ऊपर से अच्छे से इसकी मसाज कर लेनी है एक आध मिनट के लिए। ऐसा करने से क्या है, स्किन में रूखापन बिल्कुल भी नहीं आएगा। और जब आप इस नुस्खे को, जैसे कई बार क्या होता है किसी किसी की गर्दन या कोहनी का कलर बहुत ज़्यादा डार्क हो जाता है, एक बार में नहीं जाता है, तो आप इस नुस्खे को तीन बार अप्लाई कीजिए, तीन दिन लगातार। तो इस तरीके से आपको, जैसे मैंने ये बताया है इसी तरीके से आपको भी आजमाना है। एक्स्ट्रा तेल अगर हो जाता है तो आप कपड़े से पोंछ कर हटा सकते हो, जितना तेल रमे उतना आप लगा लें। अगर आपको भी ये समस्या हो रही है तो आप जो है इस नुस्खे को अपना सकते हो दोस्तों, बेहद ही असरदार नुस्खा है, आपको फ़ायदा मिलेगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना दोस्तों, ताकि सभी को इससे फ़ायदा मिले। वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।